How to fix Paytm bank account link error problem. नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Techie Raj YouTube channel पर। तो दोस्तों, अगर आप बैंक अकाउंट लिंक करते वक्त यहाँ पर कोई भी प्रॉब्लम, कोई भी इशू आ जाते हैं आपको पेटीएम के अंदर पे, ठीक है, तो ये वीडियो आप पूरा ज़रूर देखें, क्योंकि दोस्तों जब भी आप पेटीएम के अंदर पे जाओगे तो आपको यहाँ पर मिलेगा link bank account. So without linking bank account आप कुछ भी नहीं कर सकते हैं, ठीक है, पैसा ट्रांसफ़र नहीं कर सकते और रिचार्ज नहीं कर सकते हैं, वो सब कुछ आपको करने को नहीं मिलेगा क्योंकि आपने बैंक अकाउंट लिंक नहीं किया है, या तो फिर आपको पेटीएम का बैंक अकाउंट बनाना पड़ेगा, ठीक है। तो आज के इस वीडियो पर हम बात कर रहे हैं बैंक अकाउंट लिंक एरर के बारे में, तो कैसे कैसे करना होगा, कैसे सॉल्व होगा आपका प्रॉब्लम, ये सब कुछ इस वीडियो पे डिस्कस किया जाएगा। तो वीडियो को शुरू से लेके अंत तक देखें और सॉल्यूशन को कीजिए, सॉल्व हो जाएगा आपका प्रॉब्लम। वीडियो शुरू करने से पहले मेक श्योर चैनल को सब्सक्राइब करते हुए bell icon को क्लिक करें, और अगर आप ऑनलाइन पैसा कमाना चाहते हैं तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर आपको लिंक मिल जाएगा। किसी भी प्रॉब्लम के रिगार्डिंग पर आप हमें Twitter पर फॉलो करके मैसेज कर सकते हैं। चलिए दोस्तों, आज के वीडियो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले चीज़ मैं आपको कुछ एक्सप्लेन करके बता देता हूँ। तो यहाँ पे जो नंबर आपने बैंक पे लिंक करवाया है वो नंबर क्या आपके पास है मोबाइल पे, ठीक है, वो आपको सबसे पहले चेक करना है। तो जो नंबर बैंक अकाउंट पे लिंक है, मान लीजिए वो एसबीआई पे लिंक है, तो आपको वो नंबर मोबाइल पे ऐड करना है। उसके बाद लिंक बैंक अकाउंट पे जाके एसबीआई बैंक सेलेक्ट करना है, ठीक है। एसबीआई बैंक सेलेक्ट करने के बाद आपका जो अकाउंट है उसको ऑटोमेटिक डिटेक्ट कर लिया जाएगा, आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। लेकिन कई बार क्या होता है, बैंक पे आपका नंबर अपडेट नहीं होने की वजह से डिटेक्ट नहीं कर पाते और उसके वजह से प्रॉब्लम होते हैं। तो आप एक बार जाइए अपने बैंक पे, अपना मोबाइल नंबर को अपडेट कीजिए, उसके बाद पेटीएम पर जो है आप बैंक अकाउंट लिंक ऐड करने की कोशिश करें, ठीक है। पेटीएम पर बैंक अकाउंट ऐड करने की कोशिश करें, लिंक कीजिए बैंक को, हो जाएगा आपका प्रॉब्लम फिक्स हो जाएगा। लेकिन एक चीज़ मैं आपको समझा देना चाहता हूँ, अगर आपका रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर जो कि बैंक पे रजिस्टर्ड है वो नंबर आपके मोबाइल से बाहर है और आप इसी मोबाइल से रजिस्टर्ड करना चाह रहा है तो वो नहीं हो पाएगा। वो सिम कार्ड जो बैंक पर लिंक है वो चाहिए होता है आपके मोबाइल पे, जो मोबाइल पे आप पेटीएम यूज़ करने वाला है, ठीक है। अगर आप ऐसा करते तो काफ़ी आसानी से आपका अकाउंट को डिटेक्ट कर लिया जाएगा, बैंक अकाउंट आपका ऐड हो जाएगा। तो इस तरीके से आप यहाँ पे प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। तो ये तो हो गया दोस्तों सबसे पहला तरीका सॉल्व करने का। अभी कुछ सॉल्यूशंस करते हैं, ठीक है।
अगर उससे काम नहीं बन रहा है तो आपको क्या करना है, आपको ऐप अपडेट करना है। ऐप अपडेट करके चेक कर लीजिए, अगर प्रॉब्लम सॉल्व होते हैं तो ठीक है, अगर नहीं होते हैं तो आपको जाना है सेटिंग। उसके बाद यहाँ पे आप जो है स्क्रॉल डाउन करके ऐप एंड नोटिफिकेशन पे आ जाइए, ठीक है। पेटीएम को ओपन कीजिए, उसके बाद स्टोरेज एंड कैश पर जाए, क्लियर स्टोरेज ओके कर दीजिएगा। ये करने के बाद आपको बैक करना है, उसके बाद आपको परमिशन पे जाना है, सारे परमिशन अलाउ करना है एंड देन रीचेक करके देखिए, सॉल्व हो जाएगा आपका प्रॉब्लम। बाय एनी चांस फिर भी नहीं हो रहा है तो आपको नेटवर्क चेक कर लेना है, क्योंकि कई बार नेटवर्क फेल होने की वजह से, नेटवर्क इशू करने की वजह से, नेटवर्क वीक होने की वजह से भी प्रॉब्लम होते हैं। तो वाईफाई नेटवर्क पे जाइए, सिम एंड नेटवर्क पे जाके सिम को ओपन कीजिए और एपीएन सेटिंग को एक बार रीसेट कीजिए। एपीएन सेटिंग रीसेट करने के साथ ही साथ मोबाइल नेटवर्क सेटिंग को भी रीसेट कर दीजिएगा तो अच्छा रहेगा। उसके लिए आपको जाना है system and then reset option, उसके बाद reset WiFi mobile Bluetooth and then reset setting. तो रीसेट कर लीजिएगा अपना नेटवर्क सेटिंग को और उसके बाद मोबाइल को रिस्टार्ट कीजिए एंड देन चेकआउट करके देख ले, आपका प्रॉब्लम फिक्स हो जाएगा, ठीक है। तो बैंक अकाउंट अगर आप लिंक नहीं कर पा रहे किसी तरीके से तो आप ये सारे सॉल्यूशन यहाँ पे फॉलो अप कर सकते हैं। बाय एनी चांस अगर आपको कोई मदद चाहिए तो आप यहाँ हेल्पलाइन नंबर है उसमें कांटेक्ट कर सकते हैं। Twenty four into seven helpline number आपको मिल जाएगा, या फिर आप अपने बैंक विजिट भी कर सकते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से आपका प्रॉब्लम आप फिक्स कर सकते हैं। दोस्तों उम्मीद करते हैं आपको वीडियो पसंद आया होगा। Thanks for watching.
Movie thanks for.